नमस्कार, आप सभी का हार्दिक स्वागत है anvira education के इस youtube channel पर और मैं संपत लीड आप सभी को राजस्थान कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती की तैयारी करवा रहा हूं। साथियों, आज की जो हमारी क्लास है c language के अंदर फाइल हैंडलिंग से संबंधित, वो बेसिकली बहुत ही शानदार तरीके से जो है आपके सामने आज रिप्रेजेंट करने वाला हूं। मतलब आज आप जो है इस क्लास के साथ साथ आपको जो है प्रैक्टिकल जो क्लास है, ठीक है ना, प्रैक्टिकल जो क्लास है वो भी आपको देखने को मिलने वाली है। किस प्रकार से हम फाइल्स को क्रिएट करेंगे, किस प्रकार से फाइल को ओपन करेंगे, रीड मोड में कैसे करते हैं, उस फाइल के अंदर क्या डेटा होता है उसको भी हम पढ़ेंगे टर्बो सी प्लस के अंदर एक सिंपल से प्रोग्राम की मदद से। साथ ही उस फाइल के अंदर हम कुछ टेक्स्ट डेटा राइट करने की जो है आप जो कोशिश भी करेंगे। तो बहुत सारा शानदार जो है प्रैक्टिकल क्लास आज हमारा होने वाला है। और वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि प्लीज सभी इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा मित्रों तक शेयर जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। ज्यादा से ज्यादा लोगों तक आज आपको इसको शेयर करना है, क्योंकि आज की क्लास सारी की सारी आपको हैंड रिटर्न मिल रही है सारे नोट्स के साथ, और आपको जो है इसके लिए साथ में प्रैक्टिकल क्लासेज भी दी जा रही हैं। चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी इस क्लास को। तो आज की हमारी जो क्लास है वो है फाइल हैंडलिंग की। और मैं सबसे पहले आपको एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि जो आज पहली बार जुड़े हैं तो प्लीज वो पहले पॉइंटर वाले टॉपिक की जो क्लास है उसको देखें, क्योंकि आज की जो क्लास है फाइल हैंडलिंग जो है बेसिकली उसके अंदर आपको पता ही होगा कि पॉइंटर का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है। पॉइंटर के बिना इसमें काम ही संभव नहीं है, क्योंकि एड्रेस को हमें पहले स्टोर करवाना पड़ेगा फिर फाइल उसको ओपन कर पाएगी। तो उसके लिए आपको पॉइंटर का टॉपिक समझना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो प्लीज आप विजिट करके उसको देखिएगा, उसके बाद इस क्लास को पुनः आप विजिट जरूर कीजिएगा। और एक एक पॉइंट और एक एक क्वेश्चन आपको एग्जाम के हिसाब से मैं बताने वाला हूं कि किस प्रकार से एग्जाम में आते हैं, ठीक है। तो बहुत ही शानदार क्लास होने वाली है। चलिए शुरू करते हैं आज की इस क्लास को। तो फाइल हैंडलिंग का मतलब क्या होता है कि भाई आप अपने सी प्रोग्राम के या सी जो भी सी प्लस प्लस होता है तो उस प्रोग्राम के थ्रू आप किस प्रकार से फाइल को हैंडल कर सकते हो, यानी फाइल को ओपन कर सको, उसके अंदर आप कुछ डेटा लिख सको, राइट कर सको, ये सारा कुछ आप जो है फाइल को क्लोज सको, ये सारे ऑपरेशंस क्या किसके अंदर आते हैं, फाइल हैंडलिंग, यानी एक फाइल को हैंडल करने से संबंधित है। फाइल हैंडलिंग के द्वारा हम सी प्रोग्राम के माध्यम से अलग अलग प्रकार के ऑपरेशन करते हैं। फाइल हैंडलिंग के अंतर्गत पॉइंटर का प्रयोग होता है जो कि किसी मेमोरी लोकेशन को पॉइंट करता है तथा मेमोरी में से इंफॉर्मेशन या वैल्यू को एक्सेस भी करता है। उसके बाद उस फाइल को हम क्लोज भी कर सकते हैं। पॉइंटर एक प्रकार का वेरिएबल होता है जो अन्य वेरिएबल का मेमोरी एड्रेस स्टोर करता है, जो कि मैं हमने दो जो पिछली क्लासें देखी थी पॉइंटर की फर्स्ट और सेकंड अर्थमेटिक ऑपरेशन के साथ, तो उसमें मैंने आपको बताया था कि पॉइंटर बेसिकली बनाए किसके लिए जाते हैं कि किसी भी वेरिएबल का जो एड्रेस होता है, किसी भी वेरिएबल का जो एड्रेस होता है उसको स्टोर करने के लिए पॉइंटर का निर्माण किया जाता है। यदि हमें इंटीजर प्रकार का डेटा स्टोर करना है या उसके ऊपर काम करना है तो हम क्या करेंगे भाई, इंटीजर पॉइंटर बनाएंगे। अगर हमें फ्लोट प्रकार का डेटा स्टोर करना है उसके साथ काम करना है तो हम फ्लोट पॉइंटर बनाएंगे। बस उसी प्रकार हम जो है फाइल डेटा पर कार्य करने के लिए फाइल पॉइंटर का निर्माण करते हैं, फाइल पॉइंटर को बनाते हैं। यानी आज अभी जिस क्लास है इसके अंदर हम फाइल पॉइंटर बनाना सीखेंगे और उसी पॉइंटर की मदद से उसको एड्रेस को स्टोर करेंगे और उस फाइल के अंदर जो डेटा है उसको भी पढ़ना सीखेंगे। बहुत ही शानदार क्लास होने वाली है भाई। देखिए तो फाइल हैंडलिंग के लिए हमें पहले फाइल पॉइंटर बनाना पड़ेगा। तो इसके लिए फाइल का एड्रेस जो है वो स्टोर करेगा कौन, फाइल पॉइंटर जो होगा वो आपका जो फाइल का एड्रेस होगा उसको स्टोर करेगा। बस उसी एड्रेस के माध्यम से हम डेटा को भी एक्सेस करेंगे। डी रेफरेंसिंग वाला टॉपिक भी आपको याद होगा सारा कुछ, ठीक है, मैंने पॉइंटर वाले टॉपिक में पढ़ाया था। अब देखिए फाइल को बना रहे हैं तो उसके लिए आप लिखेंगे यहाँ पर फाइल और यहाँ पर लिखेंगे आप पॉइंटर और यहाँ पर आपका जो भी पॉइंटर वेरिएबल है उसका नाम, जिसके अंदर हम वेरिएबल फाइल का जो एड्रेस है वो स्टोर करने वाले हैं। अब देखिए इसके अंतर्गत आपको तीन मोड और सीखने पड़ेंगे और ये बेसिकली आज हम जो है पूरे प्रोग्राम के अंदर परफॉर्म करने वाले हैं। इन तीन मोड के ऊपर आपका बहुत ही सारा काम जो है वो टिका रहेगा। तो देखिए पहला मोड है आर, जिसको बोलता है रीड। यहां पहले से बनाई गई टेक्स्ट फाइल में से डेटा को रीड करता है। आर का मतलब क्या होगा भाई, हम आर मोड अगर यूज करेंगे, आगे मैं बताऊंगा आपको किस प्रकार यूज करना है। तो अगर मैं कहीं पर आर मोड यूज करता हूं तो उसका मतलब है कि हम फाइल में से कुछ टेक्स्ट डेटा जो है उसको हम पढ़ना चाहते हैं। डब्ल्यू क्या करता है भाई, यहां पहले अगर कोई फाइल बनाई गई है, ठीक है, कोई पहले फाइल बनाई गई है तो उसको क्या करेगा, पहले ये ओवरराइट करेगा। ओवरराइट मतलब जो अंदर डेटा है उसको हटा देगा और उसकी जगह नया डेटा जो है वो आपके इसके अंदर ऐड कर देगा। ध्यान रखिएगा, पहले पुराना डेटा हटाएगा उसके बाद नया डेटा ऐड करेगा। अगर कोई यूजर डब्ल्यू मोड का यूज करके कोई फाइल को अगर राइट कर रहा है तो वो फाइल मान लो कि पहले वो फाइल नहीं है वहां पर उपस्थित, तो ये क्या करेगा, उस नाम से नई फाइल क्रिएट करेगा, उसके बाद उस डेटा को उसके अंदर लिख देगा। ये होता है राइट। अब देखो एक और मोड होता है ए, जिसको बोलते हैं अपेंड मोड। आपको मैंने पाइथन की जो क्लास पढ़ाई थी उसके अंदर बताया था अपेंड के बारे में, लिस्ट के अंदर अपेंड किस प्रकार यूज होता है। तो अपेंड बेसिकली क्या होता है कि अगर आपकी जो टेक्स्ट फाइल है उसके अंदर देखो राइट मोड की तरह ये क्या करेगा, डेटा के अंदर जो आपकी जो फाइल है उसके अंदर क्या करेगा, डेटा को रीड राइट करेगा। लेकिन इसका क्या मोड है कि जैसे मान लो कि मेरे पास ये फाइल है ए बी सी नाम से, जिसके अंदर कुछ डेटा है चार लाइन का। अब मैं अपेंड का यूज करके अगर इसके अंदर कोई डेटा राइट करता हूं तो इसका मतलब है कि छह सात आठ नौ दस जो भी है वो डेटा आगे से आगे ऐड होता जाएगा। लेकिन अगर मैं राइट का यूज करूंगा तो पहले ये पुराना डेटा हटेगा, उसके बाद नया डेटा उसके अंदर ऐड होगा। तो ये चीज आपके ओवरराइट करती है राइट मोड में, और अगर आप अपेंड करते हो तो इसके साथ ही आप अपेंड कर सकते हो पुराने डाटा को बिना डिलीट किए, ठीक है। और यहां पर भी यही है कि अपेंड मोड के अंदर अगर आप यूज कर रहे हो, पहले कोई फाइल नहीं बनी गई, तो ये भी क्या करते हैं, नई फाइल बनाता है और उसमें ये डेटा को ऐड कर देता है। तो राइट और अपेंड के अंदर आपको मोड में आपको डिफरेंस पता चला होगा। राइट क्या करता है, पहले जो डेटा है उसको ओवरराइट करेगा, उसके बाद उसके ऊपर नया डेटा ऐड करेगा। फाइल नहीं है तो नई फाइल बना के उसके अंदर ऐड कर देगा। उसी प्रकार से आप अपेंड मोड अगर यूज करते हो तो ये भी डेटा को राइट करता है, बट ये क्या करता है, जो पुराना डेटा है उसको बिना डिलीट किए उसके आगे जिसको अपेंड कर देता है। और अगर इसको भी नई फाइल पहले नहीं, अगर वो फाइल एग्जिस्टिंग नहीं मिलती है तो ये भी क्या करता है, नई फाइल क्रिएट कर लेता है।
चलिए अब आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले बात करते हैं हम ओपनिंग ऑफ फाइल के बारे में। पहले कोई फाइल बनी है, अब उसको ओपन मोड में किस प्रकार लाया जाता है मैं आपको पूरा प्रैक्टिकल करके समझाऊंगा, ध्यान रखिएगा। देखो ये क्या करता है, ये पहले से बनेगी फाइल को ओपन करता है। इसमें भी तीन मोड होते हैं, रीड, राइट और अपेंड, जो कि अभी आपने पढ़े थे, इसमें भी यूज कर सकते हैं आप। यह फाइल को ओपन करके उस फाइल का एड्रेस रिटर्न करता है अपन को, ठीक है ना, उस फाइल का एड्रेस रिटर्न करता है। यदि फाइल उपस्थित नहीं है तो यह नल पॉइंटर क्या करता है, रिटर्न करता है। देखो उपस्थित है तो एड्रेस रिटर्न करेगा, नहीं है तो ये क्या करेगा, नल पॉइंटर जो है रिटर्न करेगा। देखिए एग्जाम में क्वेश्चन भी आते हैं, अगर कोई ओपनिंग मोड के अंदर फाइल को ओपन करते हैं तो वहां पर अगर फाइल प्रेजेंट नहीं है तो क्या मिलेगा अपन को, नल पॉइंटर मिलने वाला, अगर है तो अपन को एड्रेस रिटर्न होगा। इसका सिंटेक्स सिंपल है कि यहाँ पर आप लिखेंगे एफ ओपन और उसके अंदर आप क्या करेंगे, अपना जो भी पाथ है जो फाइल का, और उसके आगे आप अपना सेकंड में मोड लिखेंगे। मतलब आपको दो पैरामीटर जो है, दो आर्ग्यूमेंट जो है वो पास करने हैं एफ ओपन फंक्शन के अंतर्गत। अब एक सिंपल सा प्रोग्राम है, ठीक है ना, जिसको अभी मैं यहाँ पर आपको प्रैक्टिकल करके समझाने वाला हूं। Hash include S T D I O dot H और यहाँ पर एक इंटीजर मेन का स्टैंडर्ड फंक्शन है। उसके बाद देखो एक फाइल पॉइंटर के थ्रू मैं फाइल को ओपन कर रहा हूं, जिसके अंदर देखो यहाँ पर पॉइंटर के अंदर पॉइंटर के अंदर अपना क्या होगा, इस फाइल का जो जो भी अपना ऑपरेशन होगा वो सेव होगा। अब मैं एफ ओपन के अंदर एक यहाँ पर मैं अपने कंप्यूटर के अंदर डी ड्राइव के अंदर एक try dot T x T नाम की फाइल है, उसको ओपन करना चाहता हूँ रीड मोड में, आर लिख दिया मैंने यहाँ पर, ठीक है, और उसको मैं यहाँ पर इसके अंदर स्टोर कर दूंगा। अगर फाइल उपस्थित होगी, ठीक है, और यहां पर अगर जैसे हम यहां पर जैसे यहां पर जैसे कोई फाइल मिली तो तो उसका एड्रेस इस पीटीआर के अंदर चला जाएगा। लेकिन अगर मैं यहां पर कहता हूं कि यहां पर अगर कोई फाइल नहीं मिली रीड करने के लिए तो यह क्या करेगा, इस पे आएगा नल पे, यानी यहां पर पीटीआर में क्या वैल्यू चली जाएगी, नल। अब अगर यहां पर चेक करेगा इफ यदि यहां पर पॉइंटर का मान नल आया है तो वो बता देगा फाइल not present. अगर फाइल के अंदर वहां पर फाइल अगर रीड मोड के अंदर मिल चुकी है, फाइल मिल चुकी है, तो यह क्या करेगा, यहां पर एल्स के अंदर का जो है file open in read mode ये वाला आपको वहां पर रिटर्न कर देगा। अब मैं आपको लेके चलता हूं अपने टर्बो सी प्लस प्लस की प्रोग्राम की विंडो में, ताकि वहां पर आप इसको आसानी से समझ सकें। तो देखिए आपके सामने टर्बो सी का स्क्रीन मैं लेके आ चुका हूं, जहां पर मैंने एक प्रोग्राम को ऑलरेडी टाइप करके रखा है, जिससे आपका टाइम भी बच सके। देखो यहां पर वही प्रोग्राम है S T D dot H conio dot H, और यहां पर मैंने जो है जहां पर मेरा सी का प्रोग्राम सेव हो रहा है वहां पर ही मैंने इसको आ, सेव कर दिया इस टेक्स्ट फाइल को, जिसका नाम try dot T X T है। ध्यान रखिए कि अगर आप फाइल को तेजी से एक्सेस करना चाहते हैं, ठीक है ना, फास्टली एक्सेस करना चाहते हैं, तो आप जिस फोल्डर के अंदर आपका सी प्रोग्राम स्टोर है उसी फोल्डर के अंदर आप ज्यादा कोशिश करें कि वहां पर आप उसको टेक्स्ट फाइल को या किसी भी फाइल को रखें। तो मैंने इस सी के अंदर जो मेरा टर्बो सी है और वहां पर बिन जो है वहां पर उसके अंदर मैंने इसको स्टोर करके रखा है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर अगर ये नल अगर यहाँ पर रिटर्न करेगा, ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा कि ये आ जाएगा फाइल not found. अगर यहाँ पर एल्स के अंदर आऊंगा तो यहाँ पर देखो file open in read mode आ जाएगा। अब मैंने ऑलरेडी ये जो try dot T X T file है वो मैंने स्टोर करके रखी है सी के टर्बो सी के बिन फोल्डर में, ठीक है। अब मैं इसको करता हूं कंट्रोल प्लस एफ नाइन से रन, तो देखो आपके सामने ओपन आ चुका है कि file open in read mode, यानी ओपन हो चुका है ये रीड मोड में, ठीक है। आपको इस प्रकार से अब यहां पर आप बोलेंगे कि सर उस फाइल के अंदर जो लिखा था वो तो मिला ही नहीं, तो उसको ओपन करने के लिए, उसको पढ़ने के लिए अपन को और अधिक फंक्शंस की आवश्यकता होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं किस प्रकार से वो काम करते हैं। देखिए यहां पर अब मैं आपको आगे बताता हूं एक एक काम को कि आपको देखो अभी ये सारा काम हो चुका है। अब मैं यहां पर अगर इसके अंदर से कुछ डेटा को पढ़ना चाहता हूं, ठीक है, मैं आपको पहले वो नोटपैड की फाइल ओपन करके दिखा देता हूं जिससे आपको भी हेल्प हो सके उस फाइल को पढ़ने में, ठीक है। तो मैं यहां पर आपको वो फाइल बता देता हूं कहां पर है मेरा, ठीक है। तो आपको अभी मैं अपने स्क्रीन पे लेके आ चुका हूं, यहां पर मैं जो है ओपन कर लेता हूं अपने, ठीक है। यहां पर मैं देखो सी के अंदर गया, टर्बो सी के अंदर यहां पर जाता हूं, बिन के अंदर जाता हूं और यहां पर try dot T X T file मिल जाएगी अपन को जस्ट अभी। ये देखो यहाँ पर मैं आपको try dot T X T की फाइल बता देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर मेरे पास try dot T X T की फाइल, मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। अब मैं इसके अंदर कोई भी डेटा को राइट कर लेता हूँ पहले से ही, जैसे मैं कोई भी यहाँ पर डेटा को लिख देता हूँ, जैसे हेलो, ठीक है, और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ hello my name is Sampat Lilad, ठीक है। इसको कंट्रोल एस से मैं सेव कर देता हूँ। देखो ध्यान से देख लीजिएगा इसके अंदर ये कैरेक्टर है मेरे। अब मैं इसको यहाँ पर सेव कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर देखो try dot T X T किसके अंदर है, सी के टर्बो के बिन में है, जहां पर मैं सी के प्रोग्राम को स्टोर कर रहा हूँ, ठीक है। अब मैं इसको कर देता हूँ यहाँ से क्लोज, ठीक है। अब आ जाते हैं हम अपने टर्बो सी की स्क्रीन के ऊपर, ठीक है। टर्बो सी की स्क्रीन के ऊपर आ चुके। अब देखिए यहाँ पर मैं यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ किस प्रकार से करना है। अब देखिए मैं इसमें से डेटा को एक्सेस करूंगा तो मैं fgetc और fgets function का यूज करने वाला हूं। बेसिक्स आपको पता है कि गेट सी और गेट एस किस किसके लिए यूज होता है कि अगर मैं fgetc का यूज करूंगा तो उस फाइल में से ये एक कैरेक्टर को पढ़ेगा। अगर मैं fgets का यूज करता हूं तो ये क्या करेगा, उसमें से पूरी स्ट्रिंग को पढ़ने का काम करेगा। लेकिन स्ट्रिंग के लिए भी हम क्या करेंगे, एरे का यूज करेंगे। तो देखो उस कैरेक्टर की आज की वैल्यू कौन रिटर्न करेगा भाई, एफ गेट जो सी होगा। यदि यह किसी कारणवश उस फाइल को ओपन नहीं कर पाता तो ध्यान रखा ये माइनस वन रिटर्न करता। अगर इस फाइल में से ये कैरेक्टर को रीड नहीं कर पाता है तो ये क्या करेगा, अपन को माइनस वन रिटर्न करेगा। अब सिंटैक्स देखिए आपका इसका सिंपल से है कि आप लिखेंगे fgetc और उसके अंदर आपका जो फाइल पॉइंटर है स्ट्रीम वो आप यहां पर इसके अंदर लिखने वाले हैं, ठीक है। अब मैं यहां पर आपको बताता हूं इसके अंदर किस प्रकार से काम करना है, ठीक है। इस कैरेक्टर के साथ अपन को किस प्रकार से करना है। तो ये मेरा फाइल है सिंपल सा, जिसको मैं यहां पर आपके सामने इसके अंदर आ, लिखने वाला हूं जो भी मेरा प्रोग्राम है, ठीक है। तो मैं यहां पर अभी जो है इसको हटा देता हूं जो भी मेरा प्रोग्राम था, तो यहाँ से मैं बेसिकली इसको रिमूव कर देता हूँ सारा, ठीक है, और यहाँ पर मैं इसको रख देता हूँ यहाँ तक, ठीक है, फाइल स्टार पॉइंटर, ठीक है। और यहाँ पर मैं आपके सामने स्क्रीन लेके आने भूल गया था, ये देखिए आपके सामने स्क्रीन आ चुकी है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर आपके सामने जो है ये को जो प्रोग्राम है वो टाइप करके दिखा रहा हूँ। देखो मैं ले रहा हूँ यहाँ पर कैरेक्टर सी, पहले मैं आपको कैरेक्टर फाइंड करके दिखा रहा हूँ, सॉरी रीड करके दिखा रहा हूँ। एफ गेट सी लिखा मैंने यहाँ पर, उसके अंदर हम पॉइंटर को पास कर देंगे, ठीक है। पॉइंटर को हम यहाँ पर क्या कर देंगे भाई, पास कर देंगे। चलो अब यहाँ पर मैं करता हूँ प्रिंट एफ, और इसके अंदर मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, मैं लिख देता हूँ जैसे रीडिंग फर्स्ट कैरेक्टर, ठीक है, रीडिंग फर्स्ट कैरेक्टर ले लेते हैं, और इसके आगे यहाँ पर मैं ले लेता हूँ परसेंटेज सी, because यहाँ पर मैं कैरेक्टर को फाइंड कर रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पर मैं कर देता हूँ डबल कोटेशन ऑफ कोमा, और यहाँ पर अपन ने किसके अंदर स्टोर करवाया इसको, तो अपन ने इसको स्टोर करवाया सी नाम के वेरिएबल के अंदर, ठीक है। ये सी नाम का जो वेरिएबल है इसके अंदर स्टोर करवाया है। अब मैं यहाँ पर कर देता हूँ इसको सी को प्रिंट, बस सिंपल साइज के अंदर, ठीक है। और उसके बाद में हम क्या करते हैं यहाँ पर आ, इसको गेट सी एच से ऑफ कर देते हैं। मैं आपको बताता हूँ पहला मेरा जो था डेटा, ठीक है। अब हेलो का एच यहाँ पर प्रिंट होना चाहिए अगर इसके हिसाब से देखा जाए तो। तो पहले इसको कंपाइल कर लेते हैं, नो एरर, ठीक है। अब यहाँ पर मैं कर देता हूं इसको, सॉरी, देखिए यहाँ पर आपके सामने रीडिंग फर्स्ट कैरेक्टर और एच लिखा आ चुका है। और अगर आपको पता होगा तो मैंने वहां पर जब टेक्स्ट फाइल को स्टोर किया था तो वहां पर मैंने लिखा था hello my name is Sampat Lelad. तो हेलो में आ, सबसे स्टार्टिंग किससे हो रहे थे, हेलो से स्टार्ट हो रहा, तो हेलो यानी एच आ रहा है सबसे पहले आपका कैरेक्टर। तो आप यहाँ पर ये समझ सकते हो कि किस प्रकार अपन ने इस प्रोग्राम को लिखा है। तो ये मोड होता है, आप इसके अंदर फाइल को रीड कर रहे हो अभी, ठीक है ना। रीड किस प्रकार से किया जाता है वो आपको मैंने अभी जस्ट बता दिया है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर बात करते हैं नेक्स्ट के बारे में। तो यहाँ पर ये प्रोग्राम आप सभी को समझ में आ चुका होगा, हमने फाइल पॉइंटर बना दिया है जिसके अंदर अगर जिसके अंदर अभी क्या है नल है, और उसके बाद हम इस पॉइंटर के थ्रू इस फाइल का एड्रेस जो है ओपन करने की कोशिश कर रहे हैं रीड मोड में, ठीक है। अब यहाँ पर ओपन होने के बाद जो है ये कैरेक्टर सी, यानी इस कैरेक्टर सी के अंदर हम एक कैरेक्टर को फाइंड करने की कोशिश कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं भाई, एक कैरेक्टर को फाइंड करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये इसके अंदर क्या करेगा, स्टोर कर देगा आपके fgetc में से एक कैरेक्टर को। फिर हम प्रिंट अप कर दीजिएगा, ये तो आपका एग्जैक्ट लिखा जाएगा फॉर्मेट स्ट्रिंग, और उसके बाद में यहाँ पर परसेंटेज थ्री के थ्रू एक कैरेक्टर आपको दिखेगा जो कि अभी आपको एच देखने को मिला था, ठीक है। और यहाँ पर ये आपके जो है सेकंड कैरेक्टर भी फाइंड करना चाहते हो तो पुनः यही कोडिंग आपको बार बार लिखनी पड़ेगी जितने कैरेक्टर पढ़ने हैं। अब बात आती है कि आप बोलेंगे सर कि हमें अगर पूरी स्ट्रिंग पढ़नी है तो उसके लिए क्या करेंगे, एक से अधिक मल्टीपल कैरेक्टर पढ़ने हैं तो ये सारे के सारे हैंड रिटन नोट्स आपको मिल जाएंगे, ध्यान रखिए, आप कोई भी प्रकार की टेंशन ना लें। अब अब हम जो है इसके साथ एफ गेट एस फंक्शन को भी यूज करना आपको सिखा देता है किस प्रकार से इसको यूज किया जाता है। तो एफ गेट एस का यूज क्या क्या किसके लिए होगा, फंक्शन गेट स्ट्रिंग, ठीक है ना। तो फाइल गेट स्ट्रिंग, तो इसके थ्रू हम क्या करेंगे, पूरी स्ट्रिंग को फाइंड करने वाले हैं। तो इस प्रोग्राम को भी मैं यहाँ पर आपको इसके सामने लिख आपको जो है स्क्रीन पर लिख के दिखा देता हूं किस प्रकार से होता है ये वाला।
तो ये इसके लिए मैं यहाँ पर जो है फाइल पॉइंटर ये बराबर है, इसमें अब यहाँ पर कैरेक्टर है, यहाँ पर मैं कर देता हूँ इसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट, क्योंकि मुझे स्ट्रिंग पढ़ना है। तो यहाँ पर मैं ले लेता हूँ कैरेक्टर और यहाँ पर ले रहा हूँ एस टी आर। आपको पता होगा डेटा टाइप तो कैरेक्टर ही होगा। अब इसके अंदर मैं ले लेता हूँ कोई भी लिमिट सेवन। ध्यान रखिएगा अब मैं यहाँ पर सेवन ले रहा हूं तो वहां से जो डेटा पढ़ा जाएगा, ठीक है ना, तो उसके लिए क्या करेगा, यहाँ पर सेवन जो एरे है वो क्रिएट हो जाएगा। अब मैं यहाँ पर देखो, मैं यहाँ पर ले रहा हूं एफ गेट एस और इसके अंदर मैं यहाँ पर जो है स्ट्रिंग ले लेता हूं, ठीक है। और यहाँ पर मैं तीन पैरामीटर ले रहा हूं, तो उसमें मुझे कितने कैरेक्टर्स पढ़ने हैं तो वो भी यहाँ पर आपको बताने पड़ेंगे। तो मैं अगर यहाँ पर लेता हूं, जैसे मान लो कितने भी कैरेक्टर ले रहा हूं यहाँ पर, जैसे मैंने ले लिया यहाँ पर छह। अब समझिएगा ये कि यहां पर अगर मैंने छह लिया तो वहां पर सिर्फ पांच कैरेक्टर प्रिंट होंगे। जो लास्ट वाला जो कैरेक्टर होता है सिक्स वाला, वो क्या करता है, नल पॉइंटर स्टोर करता है। तो इसलिए आपको जब भी पढ़ना है तो एक कैरेक्टर नल के लिए गिन के उसके बाद ही आप इसको यहां पर डिफाइन कीजिएगा, ठीक है। यहां पर ये पॉइंटर मेरा बन चुका है। अब मैं यहां पर ले रहा हूं रीडिंग स्ट्रिंग लिख देता हूं यहां पर, ठीक है, कैरेक्टर को हटाकर रीडिंग स्ट्रिंग, और यहां पर मैं इसको एस में कन्वर्ट कर देता हूं। अब मैं यहां पर प्रिंट किसको कर देता हूं, एस टी आर को कर देता हूं, ठीक है। अब इसको भी हम कर देते हैं यहां से कंपाइल, ठीक है, और उसके बाद में हम कर देते हैं इसको रन कर देते हैं। तो देखिए आपके सामने प्रिंट रीडिंग स्ट्रिंग के अंदर आपको लिखा हुआ आ चुका है क्या, हेलो, क्योंकि हमने वहां पर कितने कैरेक्टर लिखे थे, सिक्स लिखे थे। तो देखो यहां पर यहां पर H E L L O कितने हो गए यहां पर, दो और दो चार और एक पांच हो गया, ठीक है। और एक एक्स्ट्रा वहां पर स्पेस भी था, अगर ध्यान से देखेंगे तो आप वहां पर एक आपको एक्स्ट्रा स्पेस भी मिला था, उसके बाद कर्सर ब्लिंक कर रहा है। तो टोटल कितने हो गए, छह। अब ये स्पेस क्यों आया भाई, तो ये स्पेस नहीं है बल्कि यहां पर एक नल पॉइंटर जो ऐड हो रखा है। तो इस प्रकार से आप क्या कर सकते हो, किसी भी फाइल के अंदर आप स्ट्रिंग को पढ़ सकते हो या एक कैरेक्टर को पढ़ सकते हो। तो यहां तक अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं राइटिंग फाइल के बारे में पढ़ने के लिए। तो सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि भाई जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। चलिए अब बात करते हैं हम राइटिंग फाइल के बारे में, यानी फाइल के अंदर हम राइट कैसे करते हैं डेटा को। तो उसके लिए हम क्या करने वाले हैं, एफ पुट सी का यूज करने वाले हैं। किसका यूज करने वाले हैं, एफ पुट सी का यूज करने वाले हैं, जिसकी मदद से हमको कैरेक्टर्स को उसके अंदर ऐड कर सकते हैं। इसमें दो आर्ग्यूमेंट पास किए जाते हैं, पहला कैरेक्टर तो जो राइट करना है और दूसरा क्या किया जाता है, फाइल पॉइंटर, जिसमें अपन को राइट करना है। ये राइट किया गया कैरेक्टर रिटर्न करता है, ठीक है। जो हम राइट करेंगे ना उस कैरेक्टर को ये क्या करता है, रिटर्न करता है। यदि किसी कारणवश राइट नहीं होता तो ये भी माइनस वन को रिटर्न करेगा, और फाइल ओपन नहीं होती तो वो वहां पर क्या करेगा भाई, नल पॉइंटर को रिटर्न करेगा। ये चीजें आपको याद रखने लायक है।
अब यहाँ पर मैं लिख रहा हूं एफ पुट सी, उसके बाद यहाँ पर मेरा कैरेक्टर और यहाँ पर मैं लिख दूंगा फाइल पॉइंटर, ठीक है। यहाँ पर मेरा जो फाइल पॉइंटर है, अब इसको भी जो है हम एक प्रोग्राम के थ्रू समझ लेते हैं तो बहुत ही ज्यादा समझ में आएगा अपन को। देखो यहाँ पर मेरे पास एक फाइल पॉइंटर बनाया है मैंने जिसके अंदर अभी नल है, और यहाँ पर मैंने जो है पॉइंटर लिया है जिसके अंदर मैं एफ ओपन की मदद से फाइल को ओपन कर रहा हूँ राइट मोड में, इस बार ध्यान रखिएगा। फिर मैं उसमें F put C, F get C तो ये पढ़ने के लिए, एफ पुट सी किसके लिए यूज हो रहा है, राइट करने के लिए। उसके अंदर मैं एक कैरेक्टर लिखना चाह रहा हूं एच, ठीक है, और उसके बाद में मैं आपको इसके अंदर स्ट्रिंग लिखना भी समझा रहा हूं। देखो एफ पुट सी का तो यूज हमने किसके लिए कर रहे हैं, एक कैरेक्टर को। अगर आपको स्ट्रिंग करना है तो आप किसका यूज करेंगे, आप यूज करेंगे एफ पुट एस, ठीक है, फाइल पुट स्ट्रिंग के बारे में। अब देखो एफ पुट एस की मदद से मैं लिखूंगा welcome to anvira education, लेकिन उससे पहले एक एच भी यहां पर आपके सामने प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं तो वहां पर देखो सारा जो डेटा होगा पहले वाला वो वहां पर से रिमूव हो जाएगा, उसके साथ में ये ऐड हो जाएगा। चलिए बात करते हैं यहां से अपन के प्रोग्राम के थ्रू किस प्रकार से ये काम करता है, ठीक है। इसको हम जो है यहाँ पर अभी काम करके दिखाते हैं किस प्रकार होता है। चलिए भाई अब हम बात करते हैं यहाँ पर किस प्रकार से हम उस फाइल के अंदर राइट कर सकते हैं। आप सभी को पता होगा try dot T X T file अपनी है, उसके अंदर हम क्या कर रहे हैं, उसके अंदर हम एक नया डेटा राइट करना चाहते हैं तो किस प्रकार से करने वाले हैं, समझिए इस प्रोग्राम को। तो यहाँ पर मैं जो है इस प्रोग्राम को राइट करना शुरू करता हूँ आपके सामने, ठीक है। तो मैं यहाँ पर जो है इस पूरी स्ट्रिंग को यहाँ से यहाँ तक रिमूव कर देता हूँ सारा कुछ, ठीक है। और पीटीआर बराबर ओपन तो फाइल है ऑलरेडी अपन की। अब मैं यहाँ पर एक एफ पुट सी का यूज करके आपको पहले दिखाता हूँ उसके अंदर कुछ भी डेटा को राइट करके, ठीक है। और यहाँ पर मैं उसके अंदर कैरेक्टर लिखना चाहता हूँ, जैसे मैं मान लेता हूँ जी, ठीक है। और यहाँ पर मैं कर देता हूँ पीटीआर। अभी सिर्फ मैं आपको एक कैरेक्टर को राइट करके इसके अंदर दिखाता हूँ किस प्रकार से ये होगा। तो मैं बराबर यहाँ पर कर रहा हूँ पुट सी हो रखा है, एफ पुट सी कर देते इसको, ठीक है। और यहाँ पर बाकी इसके अंदर कोई भी चेंजेस नहीं करना है। और फाइल पॉइंटर के अंदर अपन को पहले नल रिटर्न करना है, ठीक है। बाकी हम इसको कर देते हैं यहाँ पर अभी एग्जीक्यूट, यहाँ पर राइट करना है इसको, तो यहाँ पर ये मोड भी डब्ल्यू हो जाएगा। चलिए अब इसको कर देते हैं हम यहाँ से रन, ठीक है। ये रन हो चुका। अभी आपको स्क्रीन के ऊपर कुछ नहीं आ रहा है, अगर आप देखेंगे तो स्क्रीन अभी ब्लैंक है, तो स्क्रीन के ऊपर अभी आपको कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। मतलब यहाँ पर अभी आपको क्या करना है, एंटर करना है। तो एंटर करने के बाद हम क्या करेंगे, इसके मेन मोड के ऊपर आ जाएंगे। अब मैं आपको वहां पर अपनी स्क्रीन के ऊपर लेके चलता हूं, जहां से आपको बताता हूं उस फाइल को ओपन करके कि उस फाइल के अंदर जो डेटा है, भाई आपने अभी जो फाइल लिखा है तो वो डेटा भी तो आपको देखना पड़ेगा भाई, ठीक है, क्योंकि वो डेटा आपको मिलेगा तभी आप वहां पर क्या कर पाओगे, वहां पर आप उसको सेटिस्फाई हो पाओगे कि भाई हाँ इसके अंदर डेटा है। तो अब मैं आपको आपको लेके चलता हूं अपनी स्क्रीन के ऊपर।
ठीक है, तो आपको यहाँ पर मेरी स्क्रीन जो है वो शो हो रही है। अब मैं यहाँ पर जो है अपने सी वाले ड्राइव फोल्डर के अंदर आ जाता हूँ। तो मैं यहाँ पर आ जाता हूँ सी के अंदर, उसके बाद टर्बो सी थ्री के अंदर आ जाता हूँ, बिन के अंदर आ जाता हूँ और यहाँ पर मैं ट्राई टी एक्स टी को मैं सर्च कर लेता हूँ। ठीक है, तो मैं यहाँ पर ये देखो मेरी यहाँ पर try T x T file है, इसको ओपन करता हूँ तो देखो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा जी। क्या देखने को मिला है यहाँ पर? जी, because इसके अंदर अभी हमने एक कैरेक्टर को फाइंड कर दिया और आपको पता तो hello my name is Sampat Leader क्या है, यहाँ से रिमूव हो चुका है, यहां से रिमूव हो चुका है। देखिए मैं इसके अंदर एक और प्रो और कैरेक्टर देखो मैं अगर इसको चेंज करता हूं, अगर मैं इसको यहां से चेंज कर देता हूं, मैं यहां पर लिख देता हूं एल, ठीक है, तो देखो कंट्रोल, अब मैं यहां पर इसको कर देता हूं पहले रन, एंटर कर देता हूं। अब मैं वापस आके यहां पर आपको इस फाइल के अंदर दिखा देता हूं। यहां पर मैं आके इस फाइल के अंदर वापस ट्राई करके देखेंगे तो देखो इस बार आपको यहाँ पर क्या देखने को मिल रहा है, एल, because ये यहाँ पर जो है ओवरराइट कर रहा है डेटा को। अब मैं आपको बताता हूं कि किस प्रकार आप एक पूरी स्ट्रिंग को इसके अंदर राइट कर सकते हैं, पूरी स्ट्रिंग को किस प्रकार से आप राइट करेंगे उसके लिए देखो, तो उसके लिए आपको क्या करना है, अभी देखिए यहां पर, यहां पर आप जो अभी एफ पुट यूज कर रहे हैं तो यहां पर आप किसका यूज करेंगे, अब एफ पुट एस का यूज करेंगे। ठीक है, एफ पुट एस के थ्रू आप क्या कर सकते हैं, पूरी स्ट्रिंग को यहां पर रिटर्न कर सकते हैं और राइट कर सकते हैं। तो यहां पर मैं लिख देता हूं जैसे anvira education computer teacher classes, ठीक है, और इसको मैं कर देता हूं यहां पर ऑफ। अब यहां पर मैं इसको करता हूं वापस अगेन रन, और यहां पर देखो ब्लैंक स्क्रीन आपके सामने आ चुकी है, बराबर चल रहा है। अब मैं इसको करता हूं एंटर और बाहर आ जाता हूं। अब मैं आके यहां पर आपको वापस वही काम करते हैं कि यहां पर आके आपको मैं स्क्रीन के ऊपर वो दिखाता हूं किस प्रकार से आपने अभी इसको काम किया है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं जो है आपके सामने स्क्रीन स्क्रीन लेके आ जाता हूँ अपनी डेस्कटॉप की। ठीक है, आपके सामने स्क्रीन आ चुकी है। अब देखो मैं यहाँ पर आपको जो है ट्राई टेक्स्ट को ओपन करके दिखाता हूँ। ये देखो यहाँ पर लिखा आ चुका है anvira education computer teacher classes. ठीक है, तो ये आप किसकी मदद से कर सकते हो भाई, ये आप राइट मोड की मदद से कर सकते हो। किसकी मदद से करेंगे भाई आप? राइट मोड की मदद से आप इसके बारे में ऐसा करने वाले हैं। तो यहाँ पर आपको समझ में आया होगा और आज की क्लास मुझे मेरे हिसाब से बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन आप सभी को लग रही होगी, क्योंकि आज की क्लास को जो है प्रैक्टिकली आपके सामने मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा जो है आपको अच्छा लगेगा सारा कुछ कॉन्सेप्ट। अब आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट हम इसके बारे में देखते हैं। वैसे आपके लिए मैराथन क्लासेस लेके आने वाला हूं भाई, सारे के सारे टॉपिक आपको प्रैक्टिकली उसके अंदर समझने को मिलने वाले हैं। ठीक है, चलिए अब आपको आगे बताता हूं कि किसी फाइल के अंदर कोई भी आ, कोई भी स्पेसिफिक लोकेशन के अंदर आप मूव किस प्रकार कर सकते हैं।
ठीक है, अभी यहां पर देखिए सबसे पहला फंक्शन है आपका f seek. F seek function क्या करता है भाई, ये इसका प्रयोग कर्सर को स्ट्रिंग की किसी पोजीशन पर मूव करने के लिए होता है। ठीक है, इसका सिंटैक्स आप देखेंगे तो यहाँ पर सिंटैक्स है आपका इंटीजर एफ सीक और उसके बाद यहाँ पर आपका जो फाइल स्ट्रिंग जो स्ट्रीम है वो लिखेंगे यहाँ पर, उसके बाद आपका लॉन्ग इंटीजर ऑफसेट और उसके बाद आप इंटीजर when hence यहाँ पर लिखेंगे। इंटीजर when hence क्या होता है कि आप एंड में जाना चाहते हैं या नहीं चाहते, या कहां तक आप डेटा को लेना रहा है। एक एग्जांपल देखेंगे तो भी यहाँ पर देखो आपको एफ सी का आ रहा है, यहाँ पर आपका लिखा आ रहा है एफ और यहाँ पर आपका इंटीजर लॉन्ग इंटीजर ऑफसेट आ रहा है जीरो, यानी यहाँ से आप डेटा को कहां से पढ़ना शुरू कर रहे हैं, स्ट्रिंग के first zero one two three इस प्रकार से वहां से स्टार्ट कर रहे हैं और कहां तक पढ़ना है वो आपके सी के एंड के अंदर आ जाएगा। एफ टेल क्या बताता है भाई, ये कर्सर जिस करंट पोजीशन या लोकेशन पर है उसका बाइट लोकेशन रिटर्न करता है। कौन? F tail function. Byte के रूप में आपको जो है एक वैल्यू रिटर्न करेगा कि अभी जो आपका कर्सर है उस फाइल में वो इस जगह पर है। रिवाइंड क्या करता है, अगर आप उसके टेक्स्ट हैं, जैसे ये स्ट्रिंग है पूरी मान लो, अब आप यहां पर बैठे तो इसको वापस यहां पर लाने में यानी स्टार्टिंग में लाने में रिवाइंड करने में उसको हेल्प करता है। ये फॉर लूप की तरह करता है, जितने कैरेक्टर पढ़े वापस नए से पढ़ना शुरू हो जाएगा, नए से पढ़ना शुरू हो जाएगा, नए, ऐसे ये रिवाइंड करता रहता है उस प्रोग्राम को। अब लास्ट में अगर हम बात करें तो क्लोजिंग फाइल होती है, फाइल को क्लोज करना पड़ता है। ठीक है, तो क्लोजिंग के लिए एफ एफ क्लोज फंक्शन का यूज करते हैं। इस फंक्शन के द्वारा हम रीड व राइट करना है तो ओपन की गई फाइल को क्या करते हैं, क्लोज कर सकते हैं या बंद कर सकते हैं। ठीक है, इसकी मदद से हम क्या कर सकते हैं, फाइल को क्लोज कर सकते हैं। सिंटैक्स आप देखेंगे तो यहाँ पर आपके सामने एफ क्लोज आ रखा है और उसके अंदर आप क्या करेंगे, अपनी जो भी एफ क्लोज फंक्शन आप यूज करेंगे उसके अंदर आपको कौन सी फंक स्ट्रीम को बंद करना है फाइल को, उसका आप यहाँ पर नाम लिख देंगे। ठीक है, अगर ये क्लोज होता है तो उसके बाद आपको ये जीरो रिटर्न करता है। यदि क्लोजिंग ऑपरेशन फाइल जो होती है वो फाइल फेल हो जाती है, क्लोज नहीं हो पाती है, तो आपको क्या होगा, यहाँ पर एक रिटर्न करेगा, माइनस एक जो है वो रिटर्न करेगा। तो ये चीजें आपके हो गई आज file हैंडलिंग से संबंधित सारे कॉन्सेप्ट्स हैं। ठीक है, आपको कैसी लगी भाई वीडियो को, अगर एक बार अच्छी लगे तो जल्दी से पहले लाइक कर दें, शेयर कर दें, उसके बाद इसका फास्टली हम रिवीजन कर लेते हैं एक बार, हमेशा की तरह एक बार वापस हम जो है इसका कंप्लीट रिवीजन करेंगे। तो देखो हमने फाइल हैंडलिंग के बारे में पढ़ा था, तो फाइल हैंडलिंग के अंदर क्या होता है कि फाइल के ऊपर जो भी विभिन्न प्रकार के ऑपरेशन होते हैं उनको हैंडल करने के लिए हम फाइल हैंडलिंग टॉपिक का जो फाइल हैंडलिंग जो फीचर है उसका यूज लेते हैं। ठीक है, तो इसके लिए आपको पॉइंटर का यूज लेना पड़ेगा। पॉइंटर क्या करता है भाई, किसी भी वेरिएबल का एड्रेस होल्ड करके रखता है। ठीक है, और उसी एड्रेस की मदद से हम डेटा को रीड करेंगे इस फाइल मोड के अंदर। ठीक है, और उसके बाद हमने देखा था कि फाइल को क्रिएट करने के लिए आप लिखेंगे फाइल क्रिएट और यहाँ पर फाइल और यहाँ पर लिखेंगे आपका पॉइंटर और यहाँ पर आपकी जो भी आइडेंटिटी मतलब आपका जो वेरिएबल है वो यहाँ पर आप लिख देंगे। इसके अंतर्गत या आपके जो भी फाइल हैंडलिंग होती है उसके अंदर तीन प्रकार के मोड होते हैं, आर डब्ल्यू ए। आर क्या करता है, उस टेक्स्ट में से डेटा को रीड करने के लिए काम आता है। राइट क्या करते हैं भाई, जो पहले टेक्स्ट है आपके राइट के फाइल के अंदर उसको ओवरराइट करेगा, उसकी जगह ये नए डाटा को लिख देगा।
ए क्या करेगा भाई आपके अपेंड, अपेंड के थ्रू हम जो है वहां पर जो ऑलरेडी टेक्स्ट है उसके साथ नया टेक्स्ट ऐड करने के लिए यूज में ले सकते हैं अपेंड मदद से। आप जब ओपन करते हो उसके अंदर भी आपके ये तीनों मोड आपको यूज लेना पड़ेगा। उसके लिए आपको एफ ओपन फंक्शन का यूज करना पड़ेगा फाइल को ओपन करने के लिए, जिसके अंदर आपको दो आर्ग्यूमेंट देने पड़ते हैं। एक तो आपका आता है पाथ और दूसरा होता है आपका मोड। ठीक है, अब आप उसको ओपन करने के लिए मैंने आपको प्रोग्राम बता दिया है। ठीक है, आप if else की मदद से ओपन कर सकते हैं। उसके बाद आपको मैंने रीडिंग फाइल के बारे में बताया था, तो फाइल में से अगर आपको एक कैरेक्टर पढ़ना तो उसके लिए आप एफ गेट सी का यूज करेंगे, अगर आपको पूरी स्ट्रिंग पढ़नी है तो आप एफ गेट एस का यूज करेंगे, याद रखिएगा। उसके बाद हमने यहां पर देखा था एफ फाइल के अंदर जो राइट करते हैं आप, ठीक है, फाइल के अंदर कोई भी डेटा को राइट करते हैं तो उसके लिए आपको एफ पुट सी और F get S, F put C और एफ पुट एस का यूज करना है। तो अगर आपको एक कैरेक्टर लिखना है उसके अंदर तो आप क्या करेंगे भाई, एफ पुट सी का यूज करेंगे, अगर स्ट्रिंग लिखना है तो आप एफ पुट एस का यूज करने वाले हैं। उसके बाद हमने यहाँ पर जो है फाइल के अंदर मूविंग स्पेसिंग लोकेशन के बारे में पढ़ा था, जिसके अंदर आपने तीन फंक्शन देखे हैं। पहला होता है एफ सीक, जो क्या करते हैं कि स्ट्रिंग कर, कर्सर को स्ट्रिंग किस पोजीशन पर ले जाना है तो उसको मूव करने के लिए काम में आता है। एफ टेल क्या करते हैं, आपके कर्सर जिस करंट लोकेशन पर है उसका बाइट लोकेशन ये रिटर्न करता है। और रिवाइंड क्या करता है भाई, कहीं पर भी आपका कर्सर है तो उसको वापस ये स्टार्टिंग में लेके आ जाता है, यानी बिगिनिंग में लेके आ जाता है। क्लोजिंग करने के लिए आपको बता दिया एफ क्लोज फंक्शन का आप यूज करेंगे और ये क्लोज करने के बाद जीरो रिटर्न करता है। अगर क्लोज फाइल नहीं होती है तो वो आपके माइनस वन को रिटर्न करता है। ये आज आपकी क्लास थी file handling से संबंधित। ध्यान रखिए आपकी जो है c language का जो कोर्स है या क्लासेज जो है वो खत्म होने पे है। उसके बाद आपको इसकी बुक्स कंप्लीट प्रोवाइड कर दी जाएगी, इसके हैंड रिटन ऑफ आप जो है डाउनलोड कर पाएंगे। इसी के साथ मैं संपत लीड आप सभी से अलविदा लेता हूं। मिलते हैं सी प्रोग्रामिंग की एक और नई क्लास के साथ। जय हिंद, जय भारत।